सर जल्दी Cirkus का टीजर देखने को मिल सकता है, एक्साइटेड है?
जी हाँ, बिल्कुल एक्साइटेड है काफी ज्यादा। हालांकि देखिए उनकी पिछली फिल्म अगर Ranveer Singh की बात किया, जयेश भाई जोरदार, वो यशराज बैनर की बेवकूफी वाली हरकतों की वजह से वो फिल्म फ्लॉप हो गई, वो अच्छी फिल्म थी भी नहीं। लेकिन मैं ऐसा समझता हूँ कि ये फिल्म शानदार आने वाली 83, हालांकि Box-office पे उतरी नहीं चल पाई, उसके पीछे रीजंस थे क्योंकि स्पाइडरमैन नो वे होम उस वक्त जबरदस्त कमाई कर रही थी, वो तीनों स्पाइडरमैन देखने को मिले थे तो ऑडियंस चली गई उस फिल्म को देखने और पुष्पा ने बहुत अच्छी कमाई कर ली थी, इस वजह से 83 ज्यादा कमाई नहीं कर पाई, लेकिन फिल्म वो काफी अच्छी थी। अगर हम बात करें Ranveer Singh की तो एक्टिंग परफॉर्मेंस है सभी फिल्मों में अच्छी रहती, भले फिल्म परफॉर्म अच्छा करे ना करे, बेस्ट एक्टर के अवार्ड भी उन्होंने 83 में कपिल देव के रोल के लिए जीते हैं, वैसे भी भले फिल्म इतनी Box-office सक्सेस ना पा पाई हो, लेकिन मैं समझता हूँ Cirkus में मजा आने वाला है। Cirkus का जल्दी हमको देखने को मिलने वाला है। पहले सलमान भाई की फिल्म आ रही थी, सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान, क्रिसमस के ऊपर आ रही थी, 25 दिसंबर के आस-, 30 दिसंबर पर रिलीज हो रही थी, लेकिन अब उन्होंने अपनी फिल्म को पोस्टपोन करके आगे अपनी, उसको ईद पर कर दिया और टाइगर को ईद से दिवाली पर कर दिया नेक्स्ट ईयर। तो फाइनली ये भी तय हो गया, उन्होंने खुद ही अपने ट्वीट में लिखा भी था कि एक्समस पर आप क्रिसमस पर जो है, Cirkus को देखिए, तो वो Cirkus आने वाली है तो तय है क्रिसमस के ऊपर 30 तारीख को यानी कि आने वाली है, तो मजा आएगा। तो मैं ओवरऑल मुझे लगता है फिल्म शानदार होगी, मजा आएगा। Ranveer Singh को जबरदस्त हम डबल रोल में देखने को मिलेगा, तो मजा आएगा। रण-, Ranveer Singh डबल रोल में फिल्म में, जहां तक मुझे जानकारी है फिल्म में पूजा हेगड़े और जैकलिन फर्नांडिस भी हैं, तो एक जोड़ी जो है उनकी, पूजा हेगड़े के साथ होगी, एक Ranveer Singh के, दूसरे Ranveer Singh की जोड़ी जैकलिन फर्नांडिस के साथ देखने को मिल सकती है, ऐसा जहां तक मुझे लग रहा है। और संजय मिश्रा भी है, Rohit Shetty की फिल्म है, तो एकदम मास मसाला एंटरटेनमेंट टाइप की फिल्म होगी, शानदार एक्शन वगैरह देखने को मिलेगा। Ranveer Singh के साथ उन्होंने अभी एक सिम्बा बना ही चुके हैं ऑलरेडी, हमने देखी वो कॉप यूनिवर्स के थ्रू जो उनकी एक पूरी फिल्म बन रही है, वो भी सिम्बा में हम देख चुके हैं, तो किस प्रकार का रहता है इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा दर्शकों को पसंद आता है, तो इस फिल्म में भी मजा आएगा। Cirkus नाम है फिल्म का, थोड़ी डिफरेंट टाइप की फिल्म होगी, मजा आएगा। जैकलिन फर्नांडिस भी होंगी, पूजा हेगड़े भी होने वाली है फिल्मों में, तो दोनों इस, दोनों इस फिल्म में होने वाली है, तो मजा आएगा। संजय मिश्रा भी है, कॉमेडी वगैरह देखने को मिलेगी, तो मजा आएगा। ओवरऑल एक बेहतरीन एक मतलब कॉमेडी, एक्शन फिल्म होगी, बिल्कुल मजा आएगा। Rohit Shetty जिस तरह की फिल्में बनाते हैं, वरना ये देखिए कॉम्बिनेशन आमतौर पर किसी डायरेक्टर का नहीं मिलता कॉमेडी और एक्शन का, लेकिन Rohit Shetty की सभी फिल्मों में देखने को मिल जाता है। Cirkus मुझे लगता है काफी अच्छी फिल्म साबित होगी।